Hello friends, welcome to crazy GK trick. तो दोस्तों, हमारी yearly current affair series Shankhnaad series को आगे बढ़ाते हुए आज हम नेक्स्ट लेक्चर को डिस्कस करेंगे। आज का जो हमारा वीडियो लेक्चर है वो प्रमुख नियुक्तियों या फिर प्रमुख अपॉइंटमेंट से रिलेटेड होने वाला है। किसी भी एग्जाम के दृष्टिकोण से ये जो टॉपिक है काफ़ी महत्वपूर्ण है, अक्सर हमें यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। तो आज के वीडियो लेक्चर में अभी तक की जितनी भी प्रमुख नियुक्तियाँ हैं पूरे 2023 की और अभी तक की अपडेट नियुक्तियों को हम डिस्कस करेंगे। वीडियो लेक्चर काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाला है, वीडियो लेक्चर को आप अंत तक जरूर देखिए। यदि आपको इस टॉपिक की पीडीएफ चाहिए तो हमारी Crazy GkTrick की एप्लीकेशन और Root एप्लीकेशन से पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए सीधे हम टॉपिक को स्टार्ट करते हैं और पहला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। देखिए, पहला क्वेश्चन है, power grid corporation of India के नए निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा आर के त्यागी, है ना, डी आंसर सही हो जाएगा। आर के त्यागी को power grid corporation of India का निदेशक चुना गया है, आपको याद रखना है, ठीक है। देखिए, जो power grid corporation of India है भारत सरकार का एक सार्वजनिक क्षेत्र का निकाय है और एक महारत्न कंपनी है, ठीक है। तो इसके बारे में थोड़ा सा याद रखिएगा, एग्जाम में ऐसा भी क्वेश्चन आ सकता है कि पावर ग्रिड कॉर्पोरेशन जो है ये किस टाइप की कंपनी है, महारत्न है, नवरत्न है, ठीक है, मिनी रत्न है, तो आपको पता होना चाहिए। अब कमेंट बॉक्स में बताइए कि भारत में महारत्न कंपनियों की संख्या कितनी है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, बीएचईएल का नया निदेशक किसे नियुक्त किया गया है? तो बीएचईएल का फुल फॉर्म क्या है? भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड, ठीक है। 1964 में इसकी स्थापना हुई थी और नई दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है। तो इसके जो निदेशक नियुक्त हुए हैं वो सुश्री वानी वर्मा इसकी निदेशक नियुक्त हुई हैं। आप देखिए, जो बीएचईएल है, अभी मैंने आपको इस, इसके बारे में डिटेल बताई, यह एक महारत्न कंपनी है। जैसे अभी हमने डिस्कस किया था power grid corporation of India, उसी प्रकार से ये भी एक महारत्न कंपनी है और भारत में सार्वजनिक क्षेत्र की इंजीनियरिंग व क्षेत्र की सबसे बड़ी कंपनी है, तो ये बात भी आपको याद रखनी है, ठीक है। तो दोस्तों, आप सभी काफ़ी समय से डिमांड कर रहे थे, तो आप सभी की डिमांड पर Crazy GkTrick की तरफ से जो करंट अफेयर की बुक है यह अवेलेबल हो गई है, तो इसको आप ऑर्डर कर सकते हैं। इस बुक में टॉपिक वाइज करंट अफेयर के साथ साथ आपको टॉपिक वाइज एमसीक्यूज़ का सेक्शन भी मिल जाता है और काफ़ी सिस्टमेटिक तरीके से इस बुक को हमने डिज़ाइन किया है। तो 25 दिसंबर के बाद से आप हमारी एप्लीकेशन से या फिर Amazon से, इसके अलावा स्क्रीन पर जो नंबर डिस्प्ले हो रहा है इसके माध्यम से आप इस बुक की हार्ड कॉपी आप अपने घर पर मंगवा सकते हैं। इसके अलावा इस इन्फॉर्मेशन को अपने दोस्तों के साथ भी ज़रूर शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसका लाभ ले पाएँ। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, हाल ही में सोलहवें वित्त आयोग का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो सिक्सटीन्थ फाइनेंस कमीशन या फिर जो वित्त आयोग है इसके जो अध्यक्ष हैं अरविंद पनगड़िया को नियुक्त किया गया है आपको। इसके अलावा जो अरविंद पन, पनगड़िया है ये 2015 से लेकर के 17 तक नीति आयोग के पहले उपाध्यक्ष भी रह चुके हैं, ठीक है, तो याद रखिएगा। इसके अलावा वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन है? तो एन के सिंह पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष हैं। इसके अलावा इससे पहले वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन थे? तो एन के सिंह जो कि पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष थे, आपको याद रखना है। इसके अलावा वित्त आयोग की बात करें तो संविधान के अनुच्छेद दो सौ अस्सी एक के तहत राष्ट्रपति द्वारा इसका गठन किया जाता है। तो जो भी ये मैं डिटेल आपको बता रहा हूँ उसको प्लीज़ नोट डाउन करते जाइए, बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। ज़रूरी नहीं कि जो यहाँ पर क्वेश्चन आपको दिख रहा है यहाँ से डायरेक्ट क्वेश्चन आए, डिटेल से भी घुमा फिरा के एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा सकता है।
अगला क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं। हाल ही में भारत तिब्बत सीमा पुलिस आईटीबीपी का नया महानिदेशक किसे नियुक्त किया गया है? तो आईटीबीपी का नया महानिदेशक राहुल रसगोत्रा को नियुक्त किया गया है, आपको याद रखना है, ठीक है। यह मणिपुर कैडर के 1989 बैच के आईपीएस अधिकारी हैं और आईबी इंटेलिजेंस ब्यूरो के विशेष निदेशक भी रह चुके हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। सोमनाथ मंदिर ट्रस्ट के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को सोमनाथ मंदिर ट्रस्ट के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है। इसके अलावा एक और डिटेल याद रखना है कि सोमनाथ मंदिर ट्रस्ट के अध्यक्ष के रूप में ये दूसरे प्रधानमंत्री हैं जो कि अध्यक्ष के रूप में चुने गए हैं। इससे पहले मोरारजी देसाई इस ट्रस्ट के पहले अध्यक्ष बने थे, तो याद रखिएगा, ठीक है। इसके अलावा देखिए ये पाँच वर्ष तक इसकी अध्यक्षता करेंगे, आपको याद रखना है। सोमनाथ मंदिर की यदि हम बात करें तो बारह ज्योतिर्लिंग जो भारत में है उसमें से एक है सोमनाथ मंदिर और गुजरात के सौराष्ट्र क्षेत्र में, सौराष्ट्र रीजन में ये देखने को मिलता है। इसके अलावा भारत का प्राचीन और ऐतिहासिक शिव मंदिर है। इसके अलावा इतिहास में कई बार इस मंदिर को तोड़ा गया और इसका पुनर्निर्माण किया गया, लेकिन मंदिर के वर्तमान भवन का पुनर्निर्माण का आरंभ आज़ादी के बाद भारत के पहले जो गृह मंत्री थे सरदार वल्लभ भाई पटेल, इनके आदेश पर ही किया गया था, ठीक है। इसके अलावा मौजूदा जो मंदिर है इसकी प्राण प्रतिष्ठा जो है ये उन्नीस सौ इक्यावन में भारत के पहले राष्ट्रपति राजेंद्र प्रसाद के द्वारा की गई थी, तो ये बात भी आपको याद रखनी है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। हाल ही में केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल सीआरपीएफ जिसको हम बोलते हैं सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स, इसके नए महानिदेशक किसे नियुक्त किया गया है? तो अनीश दयाल सिंह को सीआरपीएफ के नए निदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है, आपको याद रखना है, ठीक है। इससे पहले जो अनीश दयाल सिंह है ये भारत तिब्बत सीमा पुलिस बल जिसको हम बोलते हैं आईटीबीपी, इसके महानिदेशक थे, तो ये बात आपको याद रखनी है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल जिसको हम सीआईएसएफ बोलते हैं, इसकी पहली महिला महानिदेशक कौन बनी है? तो नीना सिंह को सीआईएसएफ की पहली महिला महानिदेशक के रूप में चुना गया है, आपको याद रखना है। जो नीना सिंह है ये मणिपुर कैडर की 1989 बैच की आईपीएस अधिकारी हैं। और यदि हम बात करें सीआईएसएफ के बारे में तो सीआईएसएफ के पास पूरे देश में हवाई अड्डों, दिल्ली मेट्रो, सरकारी भवनों और रणनीतिक प्रतिष्ठानों की सुरक्षा की जिम्मेदारी होती है। तो ये सारे डिटेल याद रखिएगा, काफ़ी महत्वपूर्ण है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। विश्व मौसम विज्ञान संगठन जिसको हम डब्ल्यूएमओ बोलते हैं, इसका नया अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो डब्ल्यूएमओ के नए अध्यक्ष के रूप में डॉक्टर अब्दुल्ला अल मंडोस को नियुक्त किया गया है, याद रखिएगा। आईएमओ के बारे में थोड़ा सा डिटेल याद रखिएगा, काफ़ी महत्वपूर्ण है। इसकी जो स्थापना है तेईस मार्च 1950 को हुई थी। हेडक्वार्टर जिनेवा स्विट्जरलैंड में है और इसके जो सदस्य देश हैं वो मेंबर कंट्री हैं वो 192 हैं, ठीक है। तो कहीं से भी क्वेश्चन आ सकता है, इसकी स्थापना पूछ सकता है, इसकी मेंबर कंट्री पूछ सकता है, इसका हेडक्वार्टर पूछ सकता है, सारी डिटेल याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे पुनः संयुक्त राष्ट्र खाद्य एवं कृषि संगठन जिसको एफएओ बोलते हैं के महानिदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है? तो क्यू डोंग्यू को एफएओ के महानिदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है, आपको याद रखना है। यदि हम बात करें एफएओ या फिर जिसको हम संयुक्त राष्ट्र खाद्य और कृषि संगठन बोलते हैं, इसकी स्थापना 1945 को हुई थी और इसका जो हेडक्वार्टर है रोम इटली के अंतर्गत आता है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, संयुक्त राष्ट्र में भारत के स्थायी प्रतिनिधि के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो अरिंदम बागची को संयुक्त राष्ट्र में भारत के स्थायी प्रतिनिधि के रूप में नियुक्त किया गया है, आपको याद रखना है। संयुक्त राष्ट्र की यदि हम बात करें, यूनाइटेड नेशन की यदि हम बात करें तो आप जानते होंगे 1945 में इसकी स्थापना हुई थी सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद, और न्यूयॉर्क यूएसए में इसका हेडक्वार्टर है। इसके सदस्य देशों की यदि हम बात करें तो 193 है और इसके जो महासचिव हैं वो एंटोनियो गुतरेस हैं। अब कमेंट बॉक्स में आप बताइएगा कि एंटोनियो जो गुतरेस हैं इनका संबंध किस कंट्री से है या फिर किस देश से है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, हाल ही में कंबोडिया का नया प्रधानमंत्री किसे नियुक्त किया गया है? तो हुन मानेट को हाल ही में कंबोडिया के प्रधानमंत्री के रूप में नियुक्त किया गया है। ठीक है, तो प्रमुख देशों के जो भी प्रधानमंत्री राष्ट्रपति नियुक्त होते हैं उनको आपको याद रखना है, और कुछ अन्य जो प्रधानमंत्रियों की नियुक्ति हुई है उनको भी हम एक बार डिस्कस कर लेते हैं। जैसे कि थाईलैंड के नए प्रधानमंत्री कौन है? तो श्रेथा थाविसिन थाईलैंड के नए प्रधानमंत्री हैं। अगला है वानुआतु देश, ये एक प्रशांत महासागर में द्वीपीय देश है, इसके नए प्रधानमंत्री कौन नियुक्त हुए हैं? तो सातो किलमैन जो है ये वानुआतु देश के नए प्रधानमंत्री नियुक्त हुए हैं। इसके अलावा स्लोवाकिया का नया प्रधानमंत्री कौन नियुक्त हुआ है? तो रॉबर्ट फिको स्लोवाकिया के नए प्रधानमंत्री नियुक्त हुए हैं। नेक्स्ट है न्यूजीलैंड के नए प्रधानमंत्री कौन नियुक्त हुए हैं? तो क्रिस्टोफर लक्सन जो है ये न्यूजीलैंड के नए प्रधानमंत्री नियुक्त हुए हैं। ठीक है, तो जो भी नई कंट्री हैं, मतलब जो भी कंट्री है जिनके नए प्रधानमंत्री या फिर राष्ट्रपति बने हैं, आपको पता होने चाहिए। चलिए अगला क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं, निम्न में से किस भारतीय को विश्व एथलेटिक्स कार्यकारी बोर्ड के उपाध्यक्ष के रूप में चुना गया है? तो आदिल सुमरीवाला जो हैं इनको विश्व एथलेटिक्स कार्यकारी बोर्ड के उपाध्यक्ष के रूप में चुना गया है, आपको याद रखना है। ठीक है, देखिए भारतीय एथलेटिक्स फेडरेशन के अध्यक्ष आदिल सुमरीवाला को सुमरीवाला को विश्व एथलेटिक्स के कार्यकारी बोर्ड का के चार उपाध्यक्षों में से एक के रूप में चुना गया है, आपको याद रखना है। इसके अलावा विश्व एथलेटिक्स की यदि हम बात करें तो 18 जुलाई 1912 को इसकी स्थापना हुई थी और मोनाको में इसका हेडक्वार्टर है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, सिंगापुर के राष्ट्रपति नियुक्त होने वाले पहले भारतीय मूल के व्यक्ति कौन है? तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण है क्योंकि सिंगापुर के पहले भारतीय मूल के राष्ट्रपति बने हैं, तो इनका नाम हो जाएगा शनमुगरत्नम। तो इसका आंसर हो जाएगा सी, थर्मन शनमुगरत्नम हाल ही में सिंगापुर के राष्ट्रपति बने हैं जो कि भारतीय मूल के हैं। ठीक है, याद रखिएगा। इसके अलावा कुछ अन्य देश के राष्ट्रपति भी हम देख लेते हैं, जैसे कि जिम्बाब्वे के नए राष्ट्रपति बने हैं इमरसन मंगागवा, मालदीव के राष्ट्रपति हैं मोहम्मद मुइज्जू, इक्वाडोर के राष्ट्रपति हैं डैनियल नोबोआ, मालदीव के राष्ट्रपति नियुक्त हुए हैं मोहम्मद मुइज्जू। अब काफ़ी ज़्यादा अभी मालदीव न्यूज़ में था तो यहाँ से थोड़ा सा डिटेल याद रखिएगा। इसके अलावा इक्वाडोर के जो राष्ट्रपति नियुक्त हुए हैं वो हुए हैं डैनियल नोबोआ ये देश के सबसे युवा राष्ट्रपति के रूप में नियुक्त हुए हैं। तो ये सारी डिटेल याद रखिएगा, महत्वपूर्ण है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, बिम्स्टेक के महासचिव नियुक्त होने वाले पहले भारतीय कौन है? तो इंद्रमणि पांडे जो हैं ये बिम्स्टेक के महासचिव नियुक्त होने वाले पहले भारतीय हैं, आपको याद रखना है। देखिए अक्टूबर 2023 में बिम्स्टेक के महासचिव नियुक्त होने वाले पहले भारतीय हैं। बिम्स्टेक महासचिव के रूप में तेंजिन लेकफेल हैं, इन्होंने इसका इनका स्थान लिया है। इसके अलावा बिम्स्टेक की बात करें तो इसका जो फुल फॉर्म है कई बार एग्जाम में आता है, Bay of Bengal Initiative for Multi Sectoral Technical and Economic Cooperation इसका फुल फॉर्म है। बिम्स्टेक की यदि हम बात करें तो उन्नीस सौ संतानवे में इसकी स्थापना हुई थी और इसका जो हेडक्वार्टर है ढाका बांग्लादेश के अंतर्गत आता है। बिम्स्टेक में वर्तमान में सात सदस्य देश हैं, जैसे कि भारत, श्रीलंका, बांग्लादेश, म्यांमार, थाईलैंड, नेपाल और भूटान। ठीक है, याद रखिएगा। तो इसका फुल फॉर्म पूछा जा सकता है, इसके सदस्य देश पूछे जा सकते हैं, इसका हेडक्वार्टर पूछा जा सकता है। कहीं से भी क्वेश्चन एग्जाम में आता है, क्योंकि जब भी कोई किसी संस्था का कोई अध्यक्ष महासचिव नियुक्त होता है तो वो न्यूज़ में रहती है और उसके स्टैटिक पोर्शन से भी क्वेश्चन आने की संभावना रहती है। ठीक है, तो थोड़ा सा डिटेल में पढ़ें कोई भी यदि संस्था है। इसके अलावा जो बिम्स्टेक है ये बंगाल की खाड़ी के जो तटवर्ती देश हैं या फिर समीपस्थ देश हैं, इनका एक अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक सहयोग संगठन है। तो ये बात भी आपको याद रखनी है। चलिए अगला क्वेश्चन है, यूट्यूब के नए सीईओ कौन बने हैं? तो नील मोहन को यूट्यूब के नए सीईओ के रूप में नियुक्त किया गया है या फिर चुना गया है, आपको याद रखना है। तो नील मोहन जो है ये भारतीय मूल के अमेरिकी अमेरिकी हैं, आपको याद रखना है, और इन्होंने सुसान बोजिकी का स्थान लिया है। इससे पहले यह यूट्यूब के चीफ प्रोडक्ट ऑफिसर के रूप में कार्यरत थे। ठीक है, तो याद रखिएगा, महत्वपूर्ण है। वर्ल्ड बैंक के अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? तो वर्ल्ड बैंक के अध्यक्ष के रूप में अजय बग्गा को चुना गया है। देखिए जो अजय बग्गा हैं विश्व बैंक की अध्यक्षता करने वाले पहले भारतीय अमेरिकी हैं। इससे पहले वह अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के अध्यक्ष भी रह चुके हैं। विश्व बैंक की यदि हम बात करें तो इसकी स्थापना 1945 में हुई थी और इसका जो हेडक्वार्टर है वॉशिंगटन डीसी में है। इसमें सदस्य देशों की यदि हम बात करें तो 189 इसमें सदस्य देश हैं या फिर मेंबर कंट्री हैं, आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, ट्विटर की सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो लिंडा याकारिनो को ट्विटर की सीईओ के सीईओ के रूप में नियुक्त किया गया। अब याद रखिएगा ट्विटर का नाम जो है वो एक्स हो चुका है, तो एक्स की सीईओ पूछ लें या फिर ट्विटर की सीईओ पूछ लें, आपको दोनों याद रखना है। ठीक है, इसका नाम चेंज करके एक्स कर दिया गया है। देखिए ट्विटर के बारे में थोड़ा सा हम डिस्कस कर लेते हैं। तो आप जानते ही होंगे कि तो ट्विटर के बारे में आप जानते होंगे कि एलन मस्क की ये कंपनी है। इसके अलावा इसके संस्थापक कौन थे? तो जैक डॉर्सी, एवॉन विलियम्स और विज स्टोन। इसके अलावा नोआ ग्लास इसके संस्थापक थे, आपको याद रखना है। इसकी स्थापना 21 मार्च 2006 को हुई थी और इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? तो सैन फ्रांसिस्को कैलिफोर्निया में यूएसए के अंतर्गत इसका हेडक्वार्टर है। अगला क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं, संयुक्त राष्ट्र महासभा के अठहत्तरवें अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? तो डेनिस फ्रांसिस को संयुक्त राष्ट्र महासभा के अठहत्तरवें अध्यक्ष के रूप में चुना गया है। संयुक्त राष्ट्र महासभा की हम बात करें या फिर जिसको हम बोलते हैं यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली, इसकी स्थापना 1945 को हुई थी। इसका हेडक्वार्टर न्यूयॉर्क अमेरिका में है और इसमें सदस्य देश 193 हैं। ठीक है, तो थोड़ा डिटेल डिटेल याद रखिएगा, काफ़ी महत्वपूर्ण है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, निम्न में से किस संगठन द्वारा नूतन रुंगटा को यूएसए ईस्ट कोस्ट के निदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है? तो भारतीय आर्थिक व्यापार संगठन इंडियन इकोनॉमिक ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के निदेशक के रूप में चुना गया है, आपको याद रखना है। ठीक है, भारतीय आर्थिक व्यापार संगठन, जिसको हम आई ई टी ओ बोलते हैं, इसके बारे में यदि हम डिस्कस करें तो 2013 में ही इसकी स्थापना हुई है और बेंगलोर में इसका हेडक्वार्टर है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, इटली की पहली महिला प्रधानमंत्री कौन बनी है? तो जॉर्जिया मेलोनी जो है ये इटली की पहली महिला प्रधानमंत्री या फिर प्राइम मिनिस्टर बनी है। इसके अलावा यहाँ से रिलेट होकर कुछ स्टैटिक क्वेश्चन बन जाते हैं, जैसे कि विश्व की पहली महिला प्रधानमंत्री, भारत की एकमात्र महिला प्रधानमंत्री। तो विश्व की जो पहली महिला प्रधानमंत्री हैं वो श्री मावो भंडारनायके हैं, जो कि श्रीलंका की पहली प्रधानमंत्री बनी थी। और भारत की यदि पहली और एकमात्र प्रधानमंत्री की बात करें तो इंदिरा गांधी जी हैं, आपको याद रखना है। अब आपको कमेंट बॉक्स में आंसर देना है कि जो इंदिरा गांधी हैं ये कितनी बार भारत की प्रधानमंत्री बनी है। इसके अलावा देखिए कुछ अन्य देशों की राष्ट्रपति भी हैं, उनको भी हम डिस्कस कर लेते हैं। जैसे कि होंडुरस की जो पहली महिला राष्ट्रपति हैं इनका नाम है शियोमारा कास्त्रो। तो ये होंडुरस में फ्रीडम एंड रिफाउंडेशन पार्टी की सदस्य हैं और देश की पहली महिला राष्ट्रपति के रूप में इनको चुना गया है। इसके अलावा हंगरी की भी पहली महिला राष्ट्रपति बनी है कैटलिन नोवाक। ये देश की पहली महिला राष्ट्रपति चुनी गई हैं और चौवालीस वर्ष की उम्र में हंगरी की सबसे कम उम्र की राष्ट्रपति भी रही हैं। ठीक है, तो ये सारी डिटेल याद रखिएगा, काफ़ी महत्वपूर्ण है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, आईसीसी क्रिकेट वर्ल्ड कप 2023 का ग्लोबल एम्बेसडर किसे बनाया गया है? ठीक है, तो देखिए हाल ही में 2023 में आईसीसी वर्ल्ड कप संपन्न हुआ जिसमें ऑस्ट्रेलिया ने जीत हासिल की है ना, और भारत जो है इसका उपविजेता रहा। तो इसके जो ग्लोबल एम्बेसडर है वो सचिन तेंदुलकर को बनाया। और यदि भारत में यदि हम इसके ब्रांड एम्बेसडर की बात करें तो शाहरुख खान भारत में इसके ब्रांड एम्बेसडर थे। ठीक है, तो कंफ्यूज नहीं होना, ग्लोबल एम्बेसडर कौन थे वर्ल्ड कप के? सचिन तेंदुलकर। और भारत में यदि क्वेश्चन आए तो शाहरुख खान थे, आपको याद रखना है। तो सचिन तेंदुलकर इसका आंसर हो जाएगा, आपको याद रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, दक्षेस जिसको हम सार्क बोलते हैं कि महासचिव के रूप में किसे चुना गया है? South Asian Association for Regional Cooperation इसका फुल फॉर्म है, आप जानते होंगे। एशिया के जो देश हैं इनका एक संगठन है। ठीक है, उन्नीस सौ पचासी में इसकी स्थापना हुई थी, काठमांडू में इसका हेडक्वार्टर है और इसमें टोटल आठ मेंबर्स हैं। तो इसके जो महासचिव नियुक्त हुए हैं उनका नाम है मोहम्मद गुलाम सरवर। ठीक है, अब आपको कमेंट बॉक्स में बताना कि जो मोहम्मद गुलाम सरवर हैं इनका संबंध किस देश से है। ऐसे क्वेश्चन क्योंकि एग्जाम में आते हैं, है ना। एग्जाम में कैसा क्वेश्चन आएगा, मोहम्मद गुलाम सरवर जो हाल ही में सार्क के महासचिव बने हैं इनका संबंध किस देश से है। ठीक है, तो ये आपको थोड़ा सा रिसर्च करनी है और कमेंट बॉक्स में आंसर देना है। ठीक है, तो याद रखिएगा, महत्वपूर्ण है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, न्यू डेवलपमेंट बैंक एनडीबी का नया अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो डिल्मा रूसेफ को एनडीबी का नया अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। देखिए ये ब्राज़ील की पूर्व राष्ट्रपति रही हैं, आपको याद रखना है, और इनको न्यू डेवलपमेंट बैंक का नया अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। ठीक है, एनडीबी की यदि हम बात करें तो 2014 में इसकी स्थापना हुई थी, शांघाई चीन में इसका हेडक्वार्टर है और इसमें टो, नौ टोटल सदस्य देश हैं, आपको याद रखना है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, एशियाई ओलंपिक परिषद का नया अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो शेख तलाल फहद अल सबाह को एशियाई ओलंपिक परिषद का नया अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। ठीक है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, एशियाई ओलंपिक परिषद की यदि हम बात करें तो उन्नीस सौ बयासी में इसकी स्थापना हुई थी और इसका कुवैत में हेडक्वार्टर है। देखिए एशिया ओलंपिक परिषद जो है ये एशिया में खेलों की एक सर्वोच्च संस्था है। ठीक है, और एशिया में जो इसके पैंतालीस मेंबर हैं, है ना, तो पैंतालीस देशों की जो राष्ट्रीय ओलंपिक समितियां हैं इसके सदस्य हैं, तो ये बात आपको याद रखनी है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, भारतीय ओलंपिक संघ की पहली महिला अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? तो बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, इसका आंसर हो जाएगा पीटी उषा। पीटी उषा को भारतीय ओलंपिक संघ की पहली महिला अध्यक्ष के रूप में चुना गया है। पीटी उषा को आप जानते ही होंगे, एथलीट थी ये और केरल से इनका संबंध था। इनके बहुत सारे उपनाम हैं, जैसे कि उड़न परी, द पायोली एक्सप्रेस, भारत की भारतीय ट्रैक एंड फील्ड की रानी, ठीक है, ये सब उन, इनके उपनाम हैं। इसके अलावा भारतीय ओलंपिक संघ की यदि हम बात करें, जिसको हम आईओए बोलते हैं, तो इसकी स्थापना 1927 में हुई थी और इसका हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है। ठीक है, तो ये सारे डिटेल याद रखिएगा, महत्वपूर्ण है। चलिए अगला क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं। वर्तमान में भारत के मुख्य न्यायाधीश के पद पर कौन है? तो भारत के जो मुख्य न्यायाधीश या फिर चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया हैं, ये डी वाई चंद्रचूड़ हैं। बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, अक्सर ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में आते रहते हैं, याद रखिएगा। डी वाई चंद्रचूड़ भारत के चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया हैं। तो नवंबर 2022 में द्रौपदी मुर्मू ने इनको शपथ दिलाई थी और ये पचासवें मुख्य न्यायाधीश बने थे, आपको याद रखना है। इसके अलावा जो डी वाई चंद्रचूड़ हैं, ये इलाहाबाद उच्च न्यायालय के पूर्व मुख्य न्यायाधीश और मुंबई उच्च न्यायालय के पूर्व न्यायाधीश भी रहे हैं, तो ये बात भी आपको याद रखना है। ठीक है, एक और महत्वपूर्ण क्वेश्चन आ सकता है कि भारत के महान्यायवादी या फिर अटॉर्नी जनरल के पद पर कौन है? तो आर वेंकट तो आर वेंकट रमणी जो हैं, ये भारत के सोलहवें महान्यायवादी महान्यायवादी या फिर अटॉर्नी जनरल हैं, आपको याद रखना है। ठीक है, इसके अलावा भारतीय संविधान में अटॉर्नी जनरल का यदि आर्टिकल पूछ ले तो आर्टिकल 76 जो है ये भारत का भारत के महान्यायवादी के बारे में बताता है। ठीक है, तो याद रखिएगा, ये जितने भी पदाधिकारी मैं बता रहा हूँ नोट डाउन करते जाइए, महत्वपूर्ण है। नेक्स्ट है हरित नेक्स्ट है राष्ट्रीय हरित न्यायाधिकरण एनजीटी का नया अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा न्यायमूर्ति प्रकाश श्रीवास्तव को हरित न्यायाधिकरण का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है, आपको याद रखना है, काफ़ी महत्वपूर्ण ये क्वेश्चन है। इसके अलावा यदि हम राष्ट्रीय हरित न्यायाधिकरण एनजीटी जिसको हम बोलते हैं इसकी बात करें तो इसकी जो फाउंडेशन है फिर स्थापना है आठ आठ अक्टूबर 2010 को हुई थी राष्ट्रीय हरित अधिकरण अधिनियम 2010 के तहत। इसका जो हेडक्वार्टर है नई दिल्ली में है और क्षेत्रीय चार कार्यालय भी हैं इसके, जैसे कि भोपाल, पुणे, कोलकाता और चेन्नई। तो ये बात भी आपको याद रखनी है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त के पद पर किसे नियुक्त किया गया है? तो जो राजीव कुमार है इनको भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त के पद पर नियुक्त किया गया है, आपको याद रखना है। तो जो राजीव कुमार है ये 1984 बैच के एक आईपीएस अधिकारी हैं, आपको याद रखना है। और मई 2022 में इन्होंने सुशील चंद्रा का स्थान लिया था। भारत के 25वें मुख्य चुनाव आयुक्त के रूप में इनको नियुक्त किया गया है, तो ये बात भी आपको याद रखनी है, काफ़ी महत्वपूर्ण है। नेक्स्ट है गिरीश चंद्र मुर्मू वर्तमान में किस पद पर हैं? ठीक है, तो ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, तो इसका आंसर हो जाएगा नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक, कॉम्प्ट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल इनको हम बोलते हैं। तो याद रखिएगा गिरीश चंद्र मुर्मू जो हैं ये 1985 बैच के आईपीएस अधिकारी हैं। इसके अलावा जो यूनियन टेरिटरी जम्मू कश्मीर है इसके प्रथम लेफ्टिनेंट गवर्नर भी ये बनाए गए थे। इन्हें राजीव महर्षि के स्थान पर नियंत्रक और महालेखा परीक्षक बनाया गया है। फोर्टीन्थ नियंत्रक और महालेखा परीक्षक के पद पर हैं, आपको याद रखना है।
इनका जो कार्यकाल है 2024 से 2027 तक होगा। इसके अलावा यदि हम कैग की बात करें, ये जो पद है तो भारतीय लेखा परीक्षा और लेखा सेवा का एक प्रकार से मुखिया होता है और इनकी जो नियुक्ति होती है भारत के प्रेसिडेंट या फिर राष्ट्रपति के द्वारा होती है। इनका कार्यकाल छः वर्ष या फिर पैंसठ वर्ष जो भी पहले हो जाए तो इनका ये कार्यकाल होता है। इसके अलावा इनका कार्य क्या होता है तो केंद्र सरकार और राज्य सरकार के सभी व्यय संबंधी लेखाओं की परीक्षा करना इनका कार्य होता है, आपको याद रखना है। नेक्स्ट डिस्कस कर लेते हैं, वर्तमान में भारत के महालेखा महानियंत्रक कौन है, सीजीए कौन है, ऑडिटर जनरल ऑफ इंडिया। तो जो एस एस दुबे हैं ये भारत के सीजीए हैं, आपको याद रखना है। और ये 1989 बैच के सिविल सेवा अधिकारी हैं और इनको मार्च 2023 में 28वें महालेखा महानियंत्रक के रूप में नियुक्त किया गया था। इसके अलावा सीजीए होते क्या हैं तो यह केंद्र सरकार के लेखा से जुड़े मामलों पर मुख्य सलाहकार होते हैं, तो ये बात भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट देख लेते हैं, देश के दूसरे चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ कौन नियुक्त किए गए हैं, तो बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। जो अनिल चौहान है ये भारत, तो ये भारत के second chief of defence staff नियुक्त किए गए हैं। इन्हें सितंबर 2022 में भारतीय सशस्त्र सेनाओं के रक्षा प्रमुख सीडीएस के रूप में नियुक्त किया गया था, आपको याद रखना है। यह भारतीय सेना के चार सितारा जनरल और सेवानिवृत्त अधिकारी हैं। और जो भारत के प्रथम सीडीएस थे वो कौन थे, आपको पता होना चाहिए, तो जनरल बिपिन रावत जो हैं ये भारत के प्रथम सीडीएस थे, ठीक है, याद रखिएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वी आर चौधरी वर्तमान में किस पद पर कार्यरत हैं, तो वायुसेना अध्यक्ष हैं वी आर चौधरी, आपको याद रखना है। और ये भारतीय वायुसेना में सत्ताईसवें वायुसेना प्रमुख बने हैं, आपको याद रखना है। और इन्होंने आर के एस भदौरिया का स्थान लिया है। किसका स्थान लिया है, तो आर के एस भदौरिया का इन्होंने स्थान लिया है। इसके अलावा हमने चूँकि वायुसेना अध्यक्ष की बात की है तो थल सेना अध्यक्ष की भी बात कर लेते हैं, तो वर्तमान में जो थल सेना अध्यक्ष हैं ये मनोज पांडे हैं, उनतीसवें थल सेना अध्यक्ष बने हैं या फिर प्रमुख बने हैं। और नौसेना अध्यक्ष की बात करें तो आर हरि कुमार वर्तमान में पच्चीसवें नौसेना प्रमुख के रूप में कार्यरत हैं, आपको याद रखना है, ठीक है। तो याद रखिएगा, अभी हमने सीडीएस को डिस्कस किया था जो कि तीनों जो सेनाएं हैं उसके प्रमुख होते हैं एक प्रकार से, थल सेना अध्यक्ष, नौसेना अध्यक्ष और वायुसेना अध्यक्ष, तीनों के जो प्रमुख हैं आपको याद रखना है। नेक्स्ट देख लेते हैं, हाल ही में भारत का मुख्य सूचना आयुक्त किसे नियुक्त किया गया है, तो हीरा लाल सामरिया को वर्तमान में भारत का मुख्य सूचना आयुक्त नियुक्त किया गया है, chief information commissioner of India. तो हीरालाल सामरिया को यशवर्धन कुमार सिन्हा के स्थान पर इस पद पर नियुक्त किया गया है, आपको याद रखना है। इनका जो कार्यकाल है तीन वर्ष या फिर पैंसठ वर्ष की आयु, जो भी पहले हो जाए इनका कार्यकाल होता है। और जो भारत के प्रथम मुख्य सूचना आयुक्त थे वो कौन थे, तो वजाहत हबीबुल्ला जो हैं ये भारत के पहले मुख्य सूचना आयुक्त थे, आपको याद रखना है। नेक्स्ट डिस्कस कर लेते हैं, वर्तमान में भारत के कैबिनेट सचिव कौन हैं, तो ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। तो राजीव गौबा जो हैं ये भारत के प्रमुख कैबिनेट सचिव हैं, याद रखिएगा। ये जो राजीव गौबा जी हैं, ये 1982 बैच के आईएएस अधिकारी हैं और इससे पहले ये भारत के गृह सचिव भी रह चुके हैं, ठीक है। प्रधानमंत्री के प्रधान सचिव की यदि हम बात करें तो पी के मिश्रा हैं, गृह सचिव की बात करें अजय कुमार भल्ला हैं, रक्षा सचिव की बात करें गिरिधर अरमाने हैं और राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार की बात करें तो अजीत डोभाल हैं। तो ये कुछ प्रमुख पद हैं, आपको याद रखना है। इनको यहाँ से भी कई बार क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं, ये सभी आपको नोट डाउन करने हैं। नेक्स्ट देख लेते हैं, केंद्रीय अप्रत्यक्ष कर और सीमा शुल्क बोर्ड सीबीआईसी का नया अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा संजय कुमार अग्रवाल को। सीबीआईसी, जिसको केंद्रीय अप्रत्यक्ष कर और सीमा शुल्क बोर्ड बोलते हैं, इसके अध्यक्ष के रूप में इनको चुना गया है, आपको याद रखना है। जो संजय कुमार अग्रवाल हैं ये भारतीय राजस्व सेवा के अधिकारी हैं और इनको और इन्हें विवेक जोहरी का स्थान दिया गया है, ठीक है। इसके अलावा यदि हम केंद्रीय प्रत्यक्ष बोर्ड की बात करें जिसको हम सीबीडीटी बोलते हैं, तो इसके अध्यक्ष कौन है? तो नितिन गुप्ता हैं, तो आपको याद रखना है। इसके अलावा भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण के अध्यक्ष कौन है? तो संतोष कुमार यादव हैं, ठीक है, याद रखिएगा। ये कुछ मैं अन्य तथ्य भी आपको बता रहा हूँ हर एक क्वेश्चन के साथ, तो इनको भी ध्यान से नोट डाउन कीजिए। हम कम से कम क्वेश्चन में कम से कम टाइम में हम ज़्यादा पॉइंट डिस्कस कर रहे हैं, ज़्यादा डिटेल डिस्कस कर रहे हैं, तो आपको वीडियो को पॉज करके सारी डिटेल नोट डाउन करना और पीडीएफ तो आपको यहाँ पर मिल ही जाएगी। चलिए नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसे आरबीआई का डिप्टी गवर्नर नियुक्त किया गया है? तो ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। इसका आंसर हो जाएगा स्वामीनाथन जानकी रमन को हाल ही में आरबीआई का नया डिप्टी गवर्नर नियुक्त किया गया है, ठीक है, याद रखिएगा। इसके अलावा आरबीआई गवर्नर की बात करें तो वर्तमान में शक्तिकांत दास जो हैं ये वर्तमान में आरबीआई के गवर्नर हैं, पच्चीसवें नंबर के हैं, आपको याद रखना है। और आरबीआई के मुख्य वित्तीय अधिकारी की बात करें तो सुधा बालकृष्णन है, ठीक है। तो ये दो प्रमुख अधिकारियों की बात याद रखना है। और रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की यदि हम बात करें तो इसकी स्थापना एक अप्रैल 1935 को हुई थी और इसका जो हेडक्वार्टर है मुंबई महाराष्ट्र में है। इसके अलावा इसका राष्ट्रीयकरण एक January उन्नीस सौ उनचास को किया गया था। नेक्स्ट देख लेते हैं, निम्नलिखित में से किसे यूआईडीएआई के सीईओ के रूप में नियुक्त किया गया है? ठीक है, भारतीय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण इसको हम बोलते हैं, आपको याद रखना है। और इसके सीईओ के रूप में अमित अग्रवाल को नियुक्त किया गया है, आपको याद रखना है, ठीक है। जो यूआईडीएआई है यह भारत की एक एजेंसी है, आपको याद रखना है, जिसकी स्थापना 2009 में हुई थी। इसका उद्देश्य भारत के सभी नागरिकों को आधार नामक विशिष्ट पहचान आईडी जारी करना है ना। आधार कार्ड आपके पास होता है तो वो यही संस्था जारी करती है, आपको याद रखना है, ठीक है। इसके अलावा इसके तहत भारतीय नागरिकों को 12 अंकों का विशिष्ट पहचान संख्या जारी किया जाता है ना। आधार कार्ड जो होता है आप आपके पास उसमें एक 12 अंकों का एक नंबर होता है, तो वो सबके लिए कंपलसरी हो गया एक प्रकार से, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं हम। माधुरी पुरी बुच निम्न में से किस भारतीय संस्था की पहली महिला अध्यक्ष बनी है? तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, चूंकि पहली महिला अध्यक्ष बनी है तो सेबी जो है आ, तो सेबी की पहली महिला अध्यक्ष बनी है माधवी पुरी बुच, आपको याद रखना है। और ये इसकी अध्यक्षता करने वाली पहली गैर आईएएस अधिकारी हैं, है ना, तो ये भी इंपॉर्टेंट हो जाता है। इसके अलावा इन्होंने अजय त्यागी का स्थान लिया है। सेबी की बात करें तो 12 अप्रैल 1988 को इसकी स्थापना हुई थी।
नेक्स्ट देख लेते हैं, वर्तमान में भारत के महापंजीयक और जनगणना आयुक्त कौन है? तो मृत्युंजय कुमार नारायण जो है ये भारत में, ये भारत के प्रमुख महापंजीयक और जनगणना आयुक्त हैं, आपको याद रखना है। ये उन्नीस सौ पंचानवे बैच के आईएएस अधिकारी हैं, आपको याद रखना है। इसके अलावा कुछ प्रमुख संसदीय समितियां हैं, इनके प्रमुख, इनके जो अध्यक्ष हैं उनको भी हम डिस्कस कर लेते हैं। जैसे कि लोक लेखा समिति आप जानते ही होंगे, पॉलिटी में आपने पढ़ा होगा। इस समिति के अध्यक्ष कौन है? तो अधीर रंजन चौधरी हैं। इसके अलावा एक प्राकलन समिति है, इसके अध्यक्ष कौन है? तो गिरीश बाफ्टा इसके अध्यक्ष हैं, ठीक है। तो देखिए ये जो मैं आपको अलग से डिटेल बता रहा हूँ ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आप ध्यान से इनको नोट डाउन करते जाइए। नेक्स्ट देख लेते हैं, हाल ही में भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र जिसको हम बार्क बोलते हैं, इसके निदेशक कौन बनाए गए हैं या फिर किसे बनाया गया है? तो विवेक भसीन जी को बार्क का निदेशक बनाया गया है, आपको याद रखना है, ठीक है। यदि हम बार्क की बात करें तो 1954 में महा-, मुंबई महाराष्ट्र में इसकी स्थापना हुई थी और भारत के परमाणु कार्यक्रम के, इसके अलावा भारत में परमाणु कार्यक्रम के जनक कौन कहे जाते हैं? तो डॉक्टर होमी जहांगीर भाभा ही कहे जाते हैं, इनके नाम पर ही इस संस्था को बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, press trust of India PTI का चेयरमैन किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा के एन शांत कुमार को प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया या फिर पीटीआई का चेयरमैन नियुक्त किया गया है, ठीक है, याद रखिएगा। इसके अलावा प्रसार भारती, इसके अलावा कुछ अन्य संस्थाएं हैं, इनके भी हम प्रमुखों को देख लेते हैं। जैसे कि प्रसार भारती के सीईओ कौन है? तो गौरव द्विवेदी हैं। आकाशवाणी के प्रधान महानिदेशक कौन है? तो डॉक्टर वसुधा गुप्ता हैं। नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा के अध्यक्ष कौन है? तो परेश रावल जी हैं, ठीक है। तो ये कुछ अन्य डिटेल भी आप याद रखिएगा, महत्वपूर्ण है। नेक्स्ट डिस्कस कर लेते हैं, एलआईसी का चेयरमैन किसे नियुक्त किया गया है? तो सिद्धार्थ मोहंती को एलआईसी का चेयरमैन नियुक्त किया गया है, आपको याद रखना है। भारतीय जीवन बीमा निगम लिमिटेड इसको हम बोलते हैं, ठीक है। इसके बारे में यदि हम थोड़ा डिटेल देखें तो 1 सितंबर 1956 को इसकी स्थापना हुई थी और इसका जो हेडक्वार्टर है कहाँ पर है? मुंबई में है। भारतीय जीवन बीमा निगम के प्रबंध निदेशक कौन है? तो आर दोरई स्वामी जो हैं ये इसके प्रबंध निदेशक हैं, आपको याद रखना है। और कर्मचारी राज्य बीमा निगम के महानिदेशक की बात करें तो राजेंद्र कुमार हैं, ठीक है। तो ये कुछ डिटेल याद रखिएगा, काफ़ी महत्वपूर्ण है। नेक्स्ट देख लेते हैं, परमाणु ऊर्जा आयोग के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो एस ए के मोहंती को परमाणु ऊर्जा आयोग के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है, आपको याद रखना है। परमाणु ऊर्जा आयोग की यदि हम बात करें तो 1948 में इसकी स्थापना हुई थी और इसका जो मुख्यालय है, हेडक्वार्टर है, मुंबई महाराष्ट्र में है, ठीक है, याद रखिएगा। भारत का जो परमा-, परमाणु ऊर्जा आयोग है ये भारत सरकार के परमाणु ऊर्जा विभाग का एक शासी निकाय है, तो आपको याद रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन है, समीर वी कामत निम्न में से किस संस्था के अध्यक्ष हैं? तो डीआरडीओ के अध्यक्ष हैं, आपको याद रखना है समीर वी कामत, ठीक है। इन्हें सतीश रेड्डी के स्थान पर डीआरडीओ का अध्यक्ष बनाया गया है। इसके अलावा डीआरडीओ की यदि हम बात करें तो उन्नीस सौ अंठावन में इसका गठन हुआ था और नई दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है। नेक्स्ट देख लेते हैं, नीति आयोग का नया उपाध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो सुमन बेरी को नीति आयोग का उपाध्यक्ष नियुक्त किया गया है, आपको याद रखना है। नीति आयोग की यदि हम बात करें तो 1 January 2015 को इसका गठन किया गया था और इसका जो पुराना नाम है योजना आयोग था। और नीति आयोग के सीईओ की यदि हम बात करें तो बी आर सुब्रमण्यम इसके सीईओ हैं। तो ये कुछ अन्य डिटेल भी आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, सीबीएसई के नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो निधि छब्बर को सीबीएसई के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है, आपको याद रखना है। केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड, जिसको हम central board of secondary education भी बोलते हैं, इसका फुल फॉर्म एक प्रकार से, और भारत में स्कूली शिक्षा का एक प्रमुख बोर्ड है, है ना। उन्नीस सौ उनतीस में इसकी स्थापना हुई थी, तो याद रखिएगा निधि छब्बर को सीबीएसई का अध्यक्ष बनाया गया है। नेक्स्ट देख लेते हैं, वैज्ञानिक व औद्योगिक अनुसंधान परिषद, जिसको सीएसआईआर बोलते हैं, इसकी पहली महिला महानिदेशक या फिर डायरेक्टर जनरल के रूप में किसे बनाया गया है? तो नल्ला थम्बी कलाई सेल्वी को सीएसआईआर के महानिदेशक, सीएसआईआर का महानिदेशक बनाया गया है, आपको याद रखना है। सीएसआईआर देश, देश के अड़तीस अनुसंधान संस्थानों का एक संघ है और इसकी जो स्थापना है उन्नीस सौ बयालीस में हुई थी, तो ये कुछ डिटेल याद रखिएगा, महत्वपूर्ण है। नेक्स्ट है, film and television institute of India FTII का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो आर माधवन को एफटीआईआई का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है, आपको याद रखना है। इसकी जो स्थापना है उन्नीस सौ साठ में हुई थी और, और पुणे महाराष्ट्र में यह अवस्थित है, आपको याद रखना है। यह जो संस्थान है भारत सरकार के सूचना और प्रसारण मंत्रालय के अंतर्गत एक स्वशासी निकाय के रूप में कार्य करता है, तो ये कुछ डिटेल भी आपको याद रखना है। अगला देख लेते हैं, भारत में NASSCOM national association of software and service companies का चेयरपर्सन किसे बनाया गया है? तो इसका फुल फॉर्म भी याद रखिएगा, फुल फॉर्म भी यहाँ से क्वेश्चन एग्जाम में आ जाता है। तो राजेश नाम्बियार को नैस्कॉम का चेयरपर्सन नियुक्त किया गया है, आपको याद रखना है। जो नैस्कॉम है एक उद्योग संघ है जो कि भारत के प्रौद्योगिकी क्षेत्र का एक प्रतिनिधित्व करता है, आपको याद रखना है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ अट्ठासी में हुई थी। इसका जो हेडक्वार्टर है नोएडा यूपी में है, उत्तर प्रदेश में है, और इसके अध्यक्ष देवराजी घोष हैं। तो ये कुछ अन्य डिटेल भी आपको याद रखनी है। नेक्स्ट देख लेते हैं, निम्नलिखित में से कौन इसरो के वर्तमान अध्यक्ष हैं? तो इसरो के अध्यक्ष की बात करें तो काफ़ी चर्चा में थे अभी मिशन मंगल और चंद्रयान थ्री का जब सफल प्रक्षेपण किया गया था, तो एस सोमनाथ इसरो के अध्यक्ष हैं, आपको याद रखना है। इनसे पहले जो अध्यक्ष थे इसरो के वो के शिवान थे, और जो एस सोमनाथ हैं ये इसरो के दसवें अध्यक्ष हैं, आपको याद रखना है। इसरो की बात करें तो पंद्रह अगस्त नाइनटीन सिक्सटी नाइन को इसकी स्थापना हुई थी और बेंगलोर में इसका हेडक्वार्टर है। तो ये सारी डिटेल याद रखिएगा, काफ़ी महत्वपूर्ण है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद का निदेशक किसे नियुक्त किया गया है? तो दिनेश प्रसाद सकलानी को एनसीईआरटी इसका निदेशक नियुक्त किया गया है, आपको याद रखना है। एनसीईआरटी की बात करें तो उन्नीस सौ इकसठ में इसकी स्थापना हुई थी और नई दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है, ठीक है, तो याद रखिएगा, महत्वपूर्ण है। इसके अलावा कुछ अन्य आयोग हैं जैसे कि विश्वविद्यालय अनुदान आयोग, इसके अध्यक्ष कौन है? तो एम जगदीश कुमार इसके अध्यक्ष हैं, आपको याद रखना है। और यदि हम बात करें नालंदा विश्वविद्यालय के कुलाधिपति कौन है, तो अरविंद पनगड़िया जो हैं ये नालंदा विश्वविद्यालय के कुलाधिपति हैं। ललित कला अकादमी के अध्यक्ष की बात करें तो उमा नंदूरी जो हैं ये ललित कला अकादमी के अध्यक्ष हैं, ठीक है। तो ये कुछ अन्य जो प्रमुख अध्यक्ष हैं इनको भी थोड़ा सा दिमाग में रखिएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, हाल ही में किसे विश्व मौसम विज्ञान संगठन के उपाध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है? तो याद रखिएगा मृत्युंजय महापात्रा को हाल ही में विश्व मौसम विज्ञान संगठन के उपाध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है। देखिए जो मृत्युंजय महापात्र हैं ये भारतीय मौसम विभाग जिसको हम आईएमडी बोलते हैं इसके महानिदेशक हैं और इनको ही विश्व मौसम विभाग संगठन का तीसरा उपाध्यक्ष चुना गया है, आपको याद रखना है। इन्हें भारत का साइक्लोन मैन भी कहा जाता है, तो ये बात भी आपको याद रखना है। इसके अलावा थोड़ा सा हम विश्व मौसम विभाग संगठन के बारे में भी डिस्कस कर लेते हैं। डब्ल्यू एम ओ की यदि हम बात करें तो 1950 में इसकी स्थापना हुई थी और इसका जो हेडक्वार्टर है जेनेवा स्विट्ज़रलैंड में है। इसके अलावा इसमें 193 सदस्य हैं और महासचिव की बात करें तो सेलेस्टे साउलो जो हैं अर्जेंटीना से संबंध है इनका, तो ये महासचिव हैं, आपको याद रखना है। नेक्स्ट देख लेते हैं, भारतीय रेलवे बोर्ड के अध्यक्ष पद पर नियुक्त होने वाली पहली महिला कौन है? तो जया वर्मा सिन्हा जो हैं ये भारतीय रेलवे बोर्ड के अध्यक्ष पद पर नियुक्त होने वाली पहली महिला हैं, याद रखिएगा। इन्हें सितंबर 2023 में भारतीय रेलवे बोर्ड की अध्यक्ष और सीईओ के रूप में नियुक्त किया गया। इसके अलावा एक अन्य संस्था है भारतीय दूर दूरसंचार विनियामक प्राधिकरण, जिसको हम ट्राई बोलते हैं, इसके अध्यक्ष कौन है? तो पीडी वाघेला जो हैं इसके अध्यक्ष हैं, आपको याद रखना है। नेक्स्ट है भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो रवनीत कौर को भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है, ये बात भी आपको याद रखना है। रवनीत कौर की बात करें तो 1988 बैच की आईएएस अधिकारी हैं। इसके अलावा भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग की यदि हम बात करें तो भारत सरकार का एक वैधानिक निकाय है और इसका उद्देश्य क्या है? तो व्यापार की स्वतंत्रता सुनिश्चित करना, उपभोक्ता के हितों की रक्षा करना, बाजार में प्रतिस्पर्धा को बढ़ावा देना, ये इसका उद्देश्य है, आपको याद रखना है। इसके अलावा एक अन्य महत्वपूर्ण आयोग है राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग, इसके अध्यक्ष कौन है? तो अरुण कुमार मिश्रा जो हैं इसके आठवें अध्यक्ष हैं, आपको याद रखना है। इसके अलावा एक और अन्य आयोग है वित्त आयोग, वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन है वर्तमान में? तो एन के सिंह पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष हैं, तो ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट है मनोज सोनी को किस संस्था के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है? तो संघ लोक सेवा आयोग या फिर यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन जो है इसके अध्यक्ष के रूप में मनोज सोनी को नियुक्त किया गया है, आपको याद रखना है। मनोज सोनी एक शिक्षाविद हैं, आपको याद रखना है, और मई 2023 में ही इनको यूपीएससी का अध्यक्ष बनाया गया है। इसके अलावा कुछ अन्य महत्वपूर्ण आयोग और उनके अध्यक्ष को भी हम डिस्कस कर लेते हैं, जैसे कि लोकपाल के अध्यक्ष कौन है? तो प्रदीप कुमार मोहंती हैं। बाईसवें विधि आयोग के अध्यक्ष कौन है? तो ऋतुराज अवस्थी हैं। राष्ट्रीय महिला आयोग के अध्यक्ष की बात करें तो रेखा शर्मा है, ये नौवीं राष्ट्रीय महिला आयोग के अध्यक्ष हैं, ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण पॉइंट है। सातवें वेतन आयोग के अध्यक्ष की बात करें तो अशोक कुमार माथुर हैं। कर्मचारी चयन आयोग के अध्यक्ष की बात करें एसएससी के तो एस किशोर हैं, ठीक है। तो ये कुछ अन्य आयोग हैं, महत्वपूर्ण आयोग हैं, इनके अध्यक्ष जो मैंने आपको डिस्कस कराए हैं, ध्यान से नोट डाउन करिएगा, काफ़ी महत्वपूर्ण है। नेक्स्ट देख लेते हैं, सीमा सड़क संगठन बीआरओ का नया महानिदेशक किसे नियुक्त किया गया है? ठीक है, तो लेफ्टिनेंट जनरल रघु श्रीनिवास जो हैं, रघु श्रीनिवासन जो हैं, ये बीआरओ के महानिदेशक हैं, आपको याद रखना है। इन्हें बीआरओ का अट्ठाईसवां महानिदेशक बनाया गया है और इन्होंने लेफ्टिनेंट जनरल राजीव चौधरी का भी स्थान लिया है और इन्होंने लेफ्टिनेंट जनरल राजीव चौधरी का स्थान लिया है। तो ये कुछ अन्य पॉइंट भी आपको याद रखिए, रखने हैं। नेक्स्ट है, हाल ही में आरपीएफ का महानिदेशक किसे नियुक्त किया गया है? तो मनोज यादव को हाल ही में आरपीएफ का महानिदेशक नियुक्त किया गया है। रेलवे सुरक्षा बल है ना, रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स इसको हम बोलते हैं, एक सशस्त्र बल है जो कि रेलवे पुलिस बल के रूप में कार्य करता है और देश में रेल यात्री को सुरक्षा और भारतीय रेलवे की संपत्तियों की रक्षा करता है। इसके अलावा एक अन्य बल है सीमा सुरक्षा बल, जिसको हम बीएसएफ बोलते हैं। इसके वर्तमान महानिदेशक कौन है? तो नितिन अग्रवाल हैं। ये भी थोड़ा सा पॉइंट आप नोट डाउन कीजिएगा। नेक्स्ट है, भारतीय तटरक्षक बल इंडियन कोस्ट गार्ड के महानिदेशक किसे नियुक्त किया गया है? तो राकेश पॉल को इंडियन कोस्ट गार्ड का महानिदेशक नियुक्त किया गया है। भारतीय तटरक्षक बल की यदि हम बात करें तो इसकी स्थापना एक फरवरी 1977 को हुई थी और इसका हेडक्वार्टर जो है ये नई दिल्ली में, आपको याद रखना है। नेक्स्ट है, सीमा सशस्त्र बल की दूसरी महिला महानिदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो रश्मि शुक्ला को सीमा सशस्त्र बल की दूसरी महिला महानिदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है, आपको याद रखना है। उन्नीस सौ अठासी बैच की आईपीएस अधिकारी हैं, है ना, याद रखिएगा, काफ़ी महत्वपूर्ण है। इसके अलावा सीमा सशस्त्र बल जिसको हम एसएसबी भी बोलते हैं, तो इसकी यदि हम बात करें तो नेपाल भूटान सीमा पर तैनात एक बल है, आपको याद रखना है। उसकी उन्नीस सौ तिरसठ में स्थापना हुई थी और नई दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है। नेक्स्ट डिस्कस कर लेते हैं हम, हाल ही में सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन जिसको हम सीबीआई बोलते हैं के निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो सीबीआई के जो नए निदेशक हैं प्रवीण सूद हैं, आपको याद रखना है, ठीक है। ये उन्नीस सौ छियासी बैच के एक आईपीएस अधिकारी हैं, आपको याद रखना है। सीबीआई की यदि हम बात करें तो 1963 में इसकी स्थापना हुई थी और नई दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर या फिर मुख्यालय है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय रक्षा एजेंसी रॉ के नए प्रमुख के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो रवि सिन्हा को भारतीय रक्षा एजेंसी रॉ के प्रमुख के रूप में नियुक्त किया गया है, आपको याद रखना है। ये उन्नीस सौ अठासी बैच के छत्तीसगढ़ के छत्तीसगढ़ कैडर के आईपीएस अधिकारी हैं। और रॉ की यदि हम बात करें तो रिसर्च एंड एनालिसिस विंग इसका फुल फॉर्म है। इसकी जो, इसका जो गठन है उन्नीस सौ अड़सठ में हुआ था और इसका जो हेडक्वार्टर है नई दिल्ली में। तो ये कुछ डिटेल आपको याद रखना है। एक महत्वपूर्ण एजेंसी है एनआईए, जिसको हम बोलते हैं राष्ट्रीय जांच एजेंसी। तो इसके महानिदेशक कौन है? तो ये दिनकर गुप्ता हैं, इनको भी थोड़ा सा आप दिमाग में रखिएगा, ये भी महत्वपूर्ण है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रेस सूचना ब्यूरो के नए प्रधान महानिदेशक कौन बने हैं? तो मनीष देसाई को प्रेस सूचना ब्यूरो का नया प्रधान महानिदेशक बनाया गया है, आपको याद रखना है। यदि हम बात करें प्रेस सूचना ब्यूरो की तो उन्नीस सौ उन्नीस तो जून 1919 में इसकी स्थापना हुई थी, न्यू दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है और 1946 में संगठन का नाम बदल करके प्रेस सूचना ब्यूरो कर दिया गया था, ठीक है, याद रखिएगा।
नेक्स्ट देख लेते हैं, हाल ही में किसने केंद्रीय सतर्कता आयुक्त के रूप में शपथ ली है? तो प्रवीण कुमार श्रीवास्तव ने हाल ही में केंद्रीय सतर्कता आयुक्त के रूप में शपथ ली है, आपको याद रखना है, ठीक। जो प्रवीण जो प्रवीण कुमार श्रीवास्तव हैं ये 1988 बैच के आईएएस अधिकारी हैं, आपको याद रखना है। और सीवीसी के यदि हम बात करें, केंद्रीय सतर्कता आयुक्त की यदि हम बात करें तो उन्नीस सौ तो उन्नीस सौ चौंसठ में इसकी स्थापना हुई थी और श्री के संथानम समिति की सिफारिशों पर इसकी स्थापना की गई थी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। हाल ही में प्रवर्तन निदेशालय ईडी का कार्यकारी निदेशक किस निदेशक किसे नियुक्त किया गया है? तो राहुल नवीन को हाल ही में ईडी का कार्यकारी निदेशक नियुक्त किया गया है, आपको याद रखना है। ईडी की यदि हम बात करें तो एक बहु अनुशासनात्मक संगठन है जो कि मनी लॉन्ड्रिंग, इसके अलावा अवैध धन के अपराधों और विदेशी मुद्रा कानूनों के उल्लंघन की जांच करता है। वित्त मंत्रालय के राजस्व विभाग के अधीन ये आता है और इसका हेडक्वार्टर जो है ये नई दिल्ली या फिर न्यू दिल्ली में है, आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किससे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का सलाहकार नियुक्त किया गया है? तो अमित खरे को हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का सलाहकार नियुक्त किया गया है, आपको याद रखना है। यह उन्नीस सौ पचासी बैच के आईएएस अधिकारी हैं, वर्तमान में प्रधानमंत्री नरेंद्र नरेंद्र मोदी के सलाहकार के रूप में नियुक्त किए गए हैं या फिर कार्य कर कार्य कर रहे हैं, आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री की आर्थिक सलाहकार परिषद की सदस्य के रूप में किस महिला को नियुक्त किया गया है? तो शमिका रवि को प्रधानमंत्री की आर्थिक सलाहकार परिषद की सदस्य के रूप में नियुक्त किया गया है, आपको याद रखना है। जो शमिका रवि हैं ये अर्थशास्त्री प्रोफेसर और शोधकर्ता हैं, आपको याद रखना है, और प्रधानमंत्री की आर्थिक सलाहकार परिषद के सदस्य के रूप में इनको नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट देख लेते हैं, पावर फाइनेंस कॉरपोरेशन की पहली महिला प्रमुख किसे बनाया गया है? तो परमिंदर चोपड़ा को पावर फाइनेंस कॉरपोरेशन की पहली महिला प्रमुख के रूप में बनाया गया है, आपको याद रखना है। परमिंदर चोपड़ा जो है महारत महारत्न कंपनी के अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक के रूप में नियुक्त होने वाली पहली महिला है, ठीक है। पावर फाइनेंस कॉरपोरेशन की बात करें, जिसको हम पीएफसी बोलते हैं, तो इसकी स्थापना उन्नीस सौ छियासी में हुई थी। यह बिजली क्षेत्र के लिए सबसे बड़ी बुनियादी ढांचा की एक वित्त कंपनी है और इसको महारत्न कंपनी का दर्जा 2021 में दिया गया था। यह ग्यारहवीं महारत्न कंपनी बनी थी, आपको याद रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किसने कोल इंडिया के नए चेयरमैन का पदभार ग्रहण किया है? तो पीएस प्रसाद ने हाल ही में कोल इंडिया के नए चेयरमैन का पदभार ग्रहण किया है, आपको याद रखना है, ठीक है। कोल इंडिया की यदि हम बात करें तो नवंबर कोल इंडिया की यदि हम बात करें तो नवंबर 1975 में इसकी स्थापना हुई थी और इसका जो हेडक्वार्टर है कोलकाता पश्चिम बंगाल में है, आपको याद रखना है। इसके अलावा कुछ अन्य महत्वपूर्ण कंपनियां जैसे कि सेल हो गई, एनटीपीसी हो गई, तो इनके भी जो प्रमुख निदेशक या फिर प्रमुख हैं उनको भी हम डिस्कस कर लेते हैं। तो जैसे कि स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया की यदि हम बात करें, इसको हम सेल बोलते हैं, तो इसके निदेशक कौन है? तो अमरेंदु प्रसाद इसके निदेशक हैं। नेशनल थर्मल पावर कॉरपोरेशन की बात करें, एनटीपीसी जिसको हम बोलते हैं, तो इसके निदेशक कौन है? तो गुरदीप सिंह इसके निदेशक हैं, आपको याद रखना है। तेल एंड प्राकृतिक गैस निगम जिसको हम ओएनजीसी बोलते हैं, इसके वर्तमान में प्रमुख कौन है? तो अरुण कुमार सिंह इसके वर्तमान में प्रमुख हैं।
नेक्स्ट है भारतीय पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड, जिसको हम बीपीसीएल बोलते हैं, इसके वर्तमान में निदेशक कौन है? तो कृष्ण कुमार इसके निदेशक हैं, आपको याद रखना है, ठीक है। तो ये कुछ अन्य महत्वपूर्ण कंपनियां हैं, इनके प्रमुख और निदेशक को भी आपको दिमाग में रखना है, काफ़ी महत्वपूर्ण है। नेक्स्ट है बीसीसीआई के नए चेयरमैन कौन नियुक्त किए गए हैं? तो रॉजर बिन्नी जो हैं यह बीसीसीआई के चेयरमैन नियुक्त किए गए हैं, आपको याद रखना है। भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड जिसको हम बोलते हैं, ये छत्तीसवें अध्यक्ष नियुक्त किए गए हैं, आपको याद रखना है। बीसीसीआई की यदि हम बात करें तो दिसंबर 1928 में इसकी स्थापना हुई थी और मुंबई में इसका मुख्यालय या फिर हेडक्वार्टर है, ठीक है। कुछ अन्य डिटेल भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट देख लेते हैं, निम्न में से किसे भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण का महानिदेशक बनाया गया है? तो जनार्दन प्रसाद को भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण का नया महानिदेशक नियुक्त किया गया है, आपको याद रखना है। भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण को हम जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया भी बोलते हैं और भारत सरकार के खान मंत्रालय के अधीन कार्यरत एक प्रमुख संगठन है, आपको याद रखना है, ठीक है। इसकी स्थापना की बात करें तो अठारह सौ इक्यावन में इसकी स्थापना हुई थी और इसका हेडक्वार्टर कोलकाता में है। कार्य की बात करें तो भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण और अध्ययन करना इसका कार्य है, आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, फिक्की का नया अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो अनीश शाह को फिक्की के नए अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है, आपको याद रखना है। देखिए यह सुब्रकांत पांडा की जगह लेंगे, इससे पहले वह फिक्की के उपाध्यक्ष के पद पर रह चुके हैं, आपको याद रखना है। फिक्की के यदि हम महासचिव की बात करें तो शैलेश पाठक फिक्की के महासचिव हैं। फिक्की के यदि हम फुल फॉर्म की बात करेंगे तो federation of India chambers of commerce and industries का फुल फॉर्म है। इसकी स्थापना 1927 में हुई थी और यह देश की सबसे पुरानी और सबसे बड़ी उद्योग संस्था है, आपको याद रखना है। नेक्स्ट है, हाल ही में दिलीप टिर्की किस संस्था के अध्यक्ष चुने गए हैं? तो हॉकी इंडिया के अध्यक्ष चुने गए हैं दिलीप टिर्की, आपको याद रखना है। इसके अलावा कुछ अन्य खेल संगठन हैं, उनके भी प्रमुख हम देख लेते हैं, जैसे कि भारतीय महिला क्रिकेट टीम के मुख्य कोच तो ऋषिकेश, अखिल भारतीय फुटबॉल परिसंघ जिसको ए I F F बोलते हैं, इसके अध्यक्ष कल्याण चौबे हैं। अंतर्राष्ट्रीय मुक्केबाजी संघ की बात कर लें तो इसके अध्यक्ष लवलीना बोर्गोहेन है, तो ये बात भी आपको याद रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं, tennis federation of India TTFI के पहली महिला अध्यक्ष कौन नियुक्त हुई हैं? तो मेघना अहलावत को टेबल टेनिस फेडरेशन की पहली महिला अध्यक्ष के रूप में चुना गया है, आपको याद रखना है। इसके अलावा कुछ अन्य खेल संगठन हैं, इनके भी प्रमुख की हम बात कर लेते हैं, जैसे कि भारतीय पैरालंपिक समिति जिसको आईपीसी बोलते हैं, इसके अध्यक्ष कौन है? तो दीपा मलिक इसके अध्यक्ष हैं। एशियाई ओलंपिक परिषद की अध्यक्ष कौन है? तो शेख तलाल जो हैं ये इसके अध्यक्ष हैं। भारतीय एथलेटिक फेडरेशन एएफआई के अध्यक्ष कौन है? तो आदिल सुमरीवाला इसके अध्यक्ष हैं, आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, data security council of India के अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो प्रमोद भसीन को data security council of India का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। Data security council of India की यदि हम बात करें तो स्थापना इसकी 2008 में हुई थी और इसका हेडक्वार्टर नोएडा यूपी में है। इसके अलावा इसके अलावा एनएसई के सीईओ की बात करें, नेशनल स्टॉक एक्सचेंज, तो आशीष कुमार चौहान एनएससी के सीईओ हैं। इसके अलावा बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज बीएसई के सीईओ की यदि हम बात करें तो सुंदर राममूर्ति बीएसई के सीईओ हैं। तो ये कुछ अन्य अधिकारियों के बारे में भी आपको याद रखना है, महत्वपूर्ण है। तो दोस्तों ये हमने 74 महत्वपूर्ण क्वेश्चंस को यहाँ पर डिस्कस किया है, ठीक है। एक क्वेश्चन मैं आपसे जाते जाते पूछ रहा हूँ, इसका आप कमेंट बॉक्स में आंसर देना। हाल ही में एसएसबी के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है, ठीक है। तो हाल ही में इनकी नियुक्ति हुई है, इसका आप कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिए। तो दोस्तों ये टोटल पचहत्तर क्वेश्चन हमने डिस्कस किए हैं, ठीक है। एक, एक का आपको कमेंट बॉक्स में आंसर देना है। ये बहुत ही महत्वपूर्ण नियुक्तियां हैं, 2023 से लेकर के अभी हाल ही में जो नियुक्तियां हुई हैं ये सारी कवर कर दी हैं मैंने। तो ध्यान से सभी पॉइंट को आप नोट डाउन कर दीजिए, कर लीजिए। जो मैंने आपको डिटेल बताई है इसको खासतौर पर आपको नोट डाउन करना है। वीडियो लेक्चर कैसे लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, इसके अलावा अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। मिलेंगे अगले बेहतर लेक्चर में, तब तक अपना ख्याल रखिए और पढ़ते रहिए। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।